मंचूरियन किसे नहीं पसंद होता है ग्रेवी मंचूरियन बहुत सारे लोगों की पहले पसंद होती है जब भी वो राश्टरंट या होटल में कहीं भी खाना जाते हैं तो स्टार्टर में वो ओडर करते ही करते हैं चलिए देखते हैं इसको बनाने की आसान बिदी क्या है सबसे पहले हम इन समाग्रियों को देख लेते हैं पता गोबी, प्याज, गाजर, सिम्ना मिर्च इन सारी सबजियों को छोटे-छोटे टुकडों में हम कट कर लेंगे अगर आप चाहें तो इन्हें कर्दू-कजवी कर सकते हैं इन सबजियों को मैंने 2-5 गंटे पहले कट किया हुआ है इसलिए इनका पानी जोए वो सूप किया है आप चाहें तो इसे तुरंद कट कर सकते हैं बेट आपको तब इसमें नमक मिला करके इसका एक्स्ट्राबानी निकालना होगा नहीं तो आपको इसमें फिर मैदा ज्यादा डालना पड़ेगा मैंने इस मिक्शर में कुटी हुई काले मीच और नमक एड़ किया है और फूट कलर भी एड़ किया है फूट कलर एड़ करने की वज़े से इसका कलर थोड़ा ओरेंज लग रहा है अब मैंने इसमें एड़ किया है कॉन फ्लोर दो बड़े चमच मैदा चार बड़े चमच आप चाहें तो दोनों की मात्रा बराबर भी रख सकते है इन दोनों का अपना अलग-अलग महत्व है कॉन फ्लोर से हमारे बॉल्स में करंच आता है जो भी हम बॉल्स फ्राइ करेंगे और मैदे से इसके बांडिंग अच्छी होती है अब हमें मैदा और कॉन फ्लोर को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका एक इस तरीके का mixture त्यार करना है आप देख सकते हैं आप इनका एक छूटा सा बॉल बना कर भी चेक कर लें आपका बॉल अच्छे से बंडा है या नहीं नहीं तो आप इसमें तुरूरा सा मैदा या comfort और भी आड़ कर लें मैंने बहुत सारे बॉल्स बना के रख लिए हैं तेल गरम होने लिए मैंने रख दिया था कड़ाई में अब सारे बॉल्स को इस कड़ाई में ढाल देंगे फ्राई होने के लिए आप फ्लेम को मेडियम टू लोही रखना नहीं तो आपके उपर-उपर से करंच हो जाएंगे और अंदर से आपको मैदिया का टेस्ट आएगा वो अच्छा नहीं लगेगा हमें अंदर और बाहर दोनों तरफिते अच्छे से सिखना है इसलिए पलट-पलट के अच्छे से हम इसको पकाएंगे अब आप भी ग्रेवी मंचूरियन घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं बॉल्स का कलर देख रहे हैं आप थोड़ा सुनेरा हो गया है अब हमारा बॉल एकदम तयार हो गया है हम इने निकाल लेंगे अब ही मैं आपको दिखाऊंगे एक भी बॉल्स मेरी क्रैक नहीं हुए है तूटे नहीं है इसी तरीके से आपको भी छूटे छूटे स्टेप को फॉलो करके घर पे अच्छे से मंचूरियन रेडी करना है देख लगते हैं मैं अपने हाँ में भी लेके आपको दिखाती हूँ इसी तरीके से बॉल्स होने चाहिए बागी बच्चे भी बॉल्स भी में निकाल लेती हूँ अब हम चलेंगे मंचूरियन ग्रेवी बनाने के प्रोसस में चलिए देखते हैं इस में किन सबजियों का यूज हुआ है सिमला मिर्च पत्ता वो भी हरा प्याज लहसन अद्रग ये हम सबजिया लेंगे मैंने कड़ाई भी गरम उन्हें रख दिया है एक छोटा सा कटा हुआ प्याज है ये मसाले हैं मसाले में सोया सौस टमाटर कैचप ग्रेन चिली सौस और एक चममाच कॉर्ण फ्लोर राट करके घोल के रख दिया सबसे पहले हम डालेंगे कड़ाई में कटे हुए लेसन अद्रग आप चाहे तुष्य कूट भी सकते हैं साथ में इसके मिक्स करेंगे हरी मिर्च इसको थुडा सा पका देना है हमें ताकि इस पेना रह जाए आप देख सकते हैं, अब हम इसमें स्कॉयर कटे हुए प्याज को आट करेंगे, हमें सारी सब्जों को बस ट्रांस्लोजन ठोने तक ही पकाना है, में ज्यादा नहीं पकाना है, सब्जों में थोड़ा क्रंच होना चाहिए, फ्लेम को मैंने हाई रखा हुआ है, इंडो चाइन थोड़ा सा मिक्स कर देंगे, मिक्स करके दो मिनिट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे, ढख के इस स्टेश वे हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर धक देंगे, धकने के बाद दो मिलट और पकाना है सब्ची को अब इसमें मसाले आट करेंगे, मसाले मैंने पहले ही बदा था इसमें क्या क्या आट है, मिला लेंगे अब इसमें तुरंथी पानी आट करेंगे कुकिसमें कॉंड फ्लोर होता है तो यह तुरंथी ठीक होना स्टार्ट हो जाता है इस इसिच मेंने थोड़ा सा नमक एडु किया है नमक मैरी बॉल्स में भी ऐड yan了 मसालों में भी ऐड़ है थोड़ा सा बस मुझे कम लग रहा था तो मैंने नमक आड़ कर दिया एक मिनट मैंने इसे ढ़क के पकने दिया है आप देख सकते कैसे ठीकने सो गई है यही ठीकने हमें चाहिए इससे ज़्यादा गाड़ा नहीं होने देंगे अभी बॉल्स हम डालेंगे तो बॉल्स डालने के बाद भी थोड़ा ओर ठीक होता है ग्रेवी अब हम एक एक करके सारे बॉल्स कडाय में आड़ कर देंगे सारे बॉल्स में ने कराय में आड़ कर दिया आप इसे ढख करके एक से देड़ महिन तक पका दोंगी आप देख सकते हैं कितना जादा अच्छा बन करके ग्रेवी मंचुरियन तयार हुआ है यह खाने में बहुत ही टेस्टी था बहुत अच्छा लगा था अब हम इसको सजाने के लिए इसमें आड़ कर रहे हैं कटा हुआ प्याज और धनिया हमारा ग्रेव मंचुरियन तयार हो गया है आप देख सकते हैं अगर आपको यह रेस्पी अच्छी लगे है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें आप इसक्रिन पे मेरे चैनल को देख सकते है जोस्री अमेजिंग रेस्पी इसमें मैने बहुत अर्षी अच्छी एच्छी खाने की वीडियो डाल रखी है आप जाएं इनहें देखें अगर वीडियो आपको अची लगते से अ तो वीडियो को प्लीज जारू से जारूont and share and comment जरू से जरूर करें मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार थैंक यू फॉर वाचिंग